Hello and welcome to my awesome guide. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कैसे हम लोग डेटा को एंटर कर सकते हैं MS Excel में। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने Excel को ओपन कर लेंगे, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख पा रहा होगा। जब भी हम ओपन करते हैं तो हमारा जो बाय डिफ़ॉल्ट सेल होता है वो ये चूज होता है। आप देख पा रहे होंगे जो हमारा जो ए वन होता है ये हमारा बाय डिफ़ॉल्ट होता है। जैसे आप ओपन कीजिएगा वैसे ही आपको ए वन में आपका ये सेल एक्टिव दिखेगा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, जैसे हम यहाँ पे क्लिक किए हैं, यहाँ पे डी फोर क्या हो गया, एक्टिव हो गया। मतलब आपको यहाँ पे समझ में आ रहा होगा, जिस पे आप हाईलाइटर देखते होंगे, ये आपको हाईलाइट जिस पे दिख रहा है वो आपका क्या हो गया, एक्टिव सेल। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसमें हम डेटा एंटर करते हैं। डेटा एंटर कैसे करेंगे? डेटा एंटर करने के लिए सिंपल से आप क्या कीजिएगा, कीबोर्ड पे कुछ बटन्स प्रेस कीजिएगा तो आपका क्या हो जाएगा, डेटा एंटर हो जाएगा। उससे पहले हम आपको एक चीज़ दिखाना चाहते हैं। यहाँ आप नीचे में आइएगा तो यहाँ पे आपको दिखेगा ये क्या है, रेडी मोड। रेडी मोड का मतलब क्या हुआ, आपका जो MS Excel है रेडी है क्या चीज़ करने के लिए, डेटा को एंटर करने के लिए। तो आप सिंपल सा क्या कीजिए, आप इस पे आके आप कुछ टाइप कीजिए, जैसे वेलकम टू द वर्ल्ड, ऐसे हम लिख दिए वेलकम टू द वर्ल्ड. तो आप यहाँ देख पा रहे हैं हम सिंपल सा लिखा और एंटर कर दिए। बट आप यहाँ पे एक चीज़ नोटिस किए होंगे या नहीं किए होंगे, मैं आपको दिखाना चाहेंगे। जैसे हम लिखते हैं यहाँ पे कुछ लिखते हैं, जैसे वेलकम लिखे हैं, वेलकम टू जुमानजी, तो हम यहाँ पे कुछ ये लिखे हैं, यहाँ पे हम एंटर नहीं किए हैं। जैसे हम यहाँ देख पा रहे हैं, यहाँ पे देखिए, यहाँ जब हम सिंपल सा ओपन किए थे MS Excel को, तो यहाँ पे हमको क्या दिखाया था, रेडी मोड। बट यहाँ पे हम कुछ लिखे हैं तो ये हमारा क्या हो गया, एंटर मोड। मतलब जैसे हम कुछ डेटा को, टेक्स्ट को हम इंसर्ट करना, लिखना शुरू करते वैसे क्या हो जाता है हमारा Excel रेडी मोड से क्या हो जाता है, एंटर मोड। जैसे हम एंटर क्लिक करेंगे तो ये वापस से यहाँ पे देख पा रहे होंगे क्या हो गया, ये रेडी मोड। यहाँ पे हम लिखते हैं next, my journey to the west of earth. तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे हम कुछ लिखे हैं, क्या है, my journey to the west of earth. इसका मतलब क्या हुआ, जो अगर आप यहाँ देख पा रहे होंगे जो ये कर्सर क्या है वो ब्लिंक कर रहा है, मतलब क्या है, ये हमारा एंटर मोड में है। अगर आप सिंपल सा एस्केप बटन जैसे क्लिक कीजिए, ऐसे आपका क्या होगा, ये डेटा क्या हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा, मतलब एरेज हो जाएगा। इसका मतलब आप समझ पा रहे होंगे हमारा डेटा जो होता है जब तक हम एंटर नहीं करते तब तक वो क्या हो जाता है, वो सेल में वो सेव नहीं होता है, वो स्टोर नहीं होता है।
बट यहाँ पे भी आप इस फाइल को आप क्लोज करेंगे, यहाँ से आप आके इसको क्लोज करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, टो-, टोटली डेटा इरेज हो जाएगा। अगर आपको इरेज नहीं करना तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस फाइल को सेव करना होगा। तो सेव करने के लिए आप क्या कीजिएगा, फाइल में आइएगा, फाइल में आने के बाद सेव एज, या फिर आप सेव पे क्लिक कीजिए। आप सेव पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे ब्राउज, ब्राउज करने के बाद हम क्या कहते हैं, डेस्कटॉप, डेस्कटॉप पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे myawsomeguide हम ये लिखे, उसके बाद हम क्या करेंगे, एंटर करेंगे। अब हमारा क्या हुआ, ये डेटा सेव हो चुका है हमारे MS Excel फाइल में। तो हम इसे चेक कैसे करेंगे, सिंपल सा यहाँ पे हम इसको कट करते हैं, हमारे Excel को हम क्या करें, हम क्लोज कर दिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं हम जो क्रिएट किए फाइल, उसका न-, फाइल यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। आप सिंपल क्या कीजिएगा, इसको आके डबल क्लिक कीजिएगा। डबल क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपका फाइल दिख जाएगा। यहाँ पे हम आप, आपको समझ में आया होगा जो हम डेटा एंटर कैसे करते हैं हम अपने MS Excel फाइल में। ठीक है, तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों का शेयर कीजिए ताकि वो भी ऐसे इन्फॉर्मेटिव चीज़ें सीख सके। Thank you for watching this video guys.